यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाइए। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों में शेयर करें।
नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? आशा आप लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड्स देखिए, उत्तर प्रदेश में विधान परिषद का 11 सीटों पर चुनाव हुआ था, यानी एमएलसी का। और ये इन 11 सीटों में कौन सी पार्टी को कितनी सीटें मिली, कौन सी पार्टी जीती, यही आपको बताएंगे। और साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे कि वाराणसी में जो नरेंद्र मोदी बीजेपी का गढ़ है, उसमें भारतीय जनता पार्टी को करारा झटका लगा है। जो 11 सीटों पर चुनाव हुआ था एमएलसी के लिए उत्तर प्रदेश में, इसमें छः सीटें विधान परिषद की जो थी वो शिक्षक संघ की थी, वहीं पाँच सीटें जो है कि स्नातक खंड की थी। अब हम आपको रिजल्ट बताते हैं कौन सी पार्टी को कितनी सीटें मिली इन ग्यारह में। तो सबसे पहले हम वाराणसी की बात कर लेते हैं। बनारस जो नरेंद्र मोदी का गढ़ है वहाँ पर क्या स्थिति रही। तो अगर हम बात करें वाराणसी की, तो जो वाराणसी में जो शिक्षक संघ की सीट थी जो उसमें समाजवादी पार्टी को जीत मिली है। लाल बिहारी यादव ने जो यहाँ पे जीत हासिल की है, इनको बहत्तर सौ अड़तालीस वोट मिले हैं। वहीं दूसरे नंबर पर निर्दलीय प्रमोद मिश्रा रहे, इनको अड़सठ सौ तीस वोट मिले। और बीजेपी के समर्थित जो चेत नारायण सिंह थे वो तीसरे नंबर पर रहे। वहीं बार बनारस की एक और सीट जो स्नातक स्तर की थी, स्नातक खंड की जो सीट थी विधान परिषद की, उसमें भी समाजवादी पार्टी को जीत मिली है। समाजवादी पार्टी के आशुतोष सिन्हा जीते हैं, उनको छब्बीस हज़ार पाँच सौ पैंतीस वोट मिले। वहीं भाजपा के केदारनाथ सिंह की बात करें तो इनको बाईस हज़ार छः सौ पचासी वोट मिला। तो वाराणसी जो बीजेपी का गढ़ है, इसमें दोनों सीटें जो शिक्षक और स्नातक स्तर की थी, खंड की थी, उन दोनों को जो है कि समाजवादी पार्टी ने जीत लिया है। ये तो बात हो गई वाराणसी की। अब हम बात कर लेते हैं टोटल ग्यारह सीटों की। तो अगर टोटल ग्यारह सीटों के रिजल्ट देखें तो भारतीय जनता पार्टी जो है कि मजबूत स्थिति में अभी भी है। इन ग्यारह सीटों में अगर हम बात करें शिक्षक खंड की जो छः सीटें हैं उसकी, तो इसमें भारतीय जनता पार्टी को अच्छी सफलता मिली है, बीजेपी को तीन सीटें। समाजवादी पार्टी की बात करें तो समाजवादी पार्टी को एक सीट और दो सीटें जो है कि इंडिपेंडेंट के यानी स्वतंत्र उम्मीदवार के खाते में गई, यानी बीजेपी खाते में तीन, समाजवादी पार्टी को एक और दो सीटें जो है कि इंडिपेंडेंट उम्मीदवारों ने जीता है। नेक्स्ट हम बात कर लें पाँच सीटें जो है कि स्नातक खंड की थी, और इसमें अगर बात करें तो इसमें भारतीय जनता पार्टी ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है। पाँच सीटों में बीजेपी को तीन सीट मिली है, समाजवादी पार्टी को दो सीटें मिली हैं। तो टोटल अगर हम ग्यारह सीटों की हम बात करें तो टोटल ग्यारह सीटों में जो है कि भारतीय जनता पार्टी को छः सीटें मिली हैं, समाजवादी पार्टी को तीन सीटें मिली हैं और दो सीटें जो है कि निर्दलियों के खाते में गई है। तो ये था जो है कि उत्तर प्रदेश विधान परिषद यानी एमएलसी के चुनाव का रिजल्ट। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.